बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी है chana chaat. सबसे पहले पापड़ी बना लेते हैं। पापड़ी बनाने के लिए मैदा लिए, अजवाइन, कुकिंग ऑयल, नमक मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और आटा गूंद लेंगे। पापड़ी बनाने के लिए आपने डो को हार्ड रखना है। आटा गूंदने के बाद इसे 10 मिनट का रेस्ट देना है। अब इसे बेल लेते हैं। जैसे रोटी बेलते हैं वैसे ही बेलेंगे। अब इस पे फोक के निशान लगा देंगे दोनों साइड से। पापड़ी काट लें किसी भी शेप में, किसी भी चीज़ की मदद से, कप, ग्लास। ऑयल को हल्का गर्म करना है और फिर फ्लेम मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। एक साइड हो जाए तो साइड चेंज कर लें। पापड़ी का कलर ज़्यादा डार्क नहीं करना। इसी तरह से बाकी भी फ्राई कर लेंगे। पापड़ी तो बना ली, अब बनाते हैं ग्रीन चटनी। इमली को भिगो दिया था, मिक्स करके अब इसे छान लेंगे। ग्रीन चटनी धनिया, पुदीना और हरी मिर्चों के साथ। इसमें शामिल कर देंगे दही और ठीक सा रायता बना लेंगे।
उबले हुए चने और उबले हुए आलू, प्याज, टमाटर, खीरा, बंद गोभी एक बोल में सब चीज़ों को डाल देंगे। बाकी की चीज़ें शामिल कर देते हैं। रायता, इमली की चटनी, नमक, चाट मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च, नमक मिर्च आप अपने हिसाब से लें, दही, पापड़ी को तोड़ लिए, इसे भी शामिल कर देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लें सब चीज़ों को। चाट बनाने के लिए जो चीज़ें ली हैं उन्हीं से गार्निश करेंगे। टमाटर, प्याज, हरा धनिया, रायता, इमली की चटनी, दही, पापड़ी, कुटी हुई लाल मिर्च और चाट मसाला। बहुत ही खूबसूरत और कलरफुल लग रही है चाट। ज़रूर ट्राई करिएगा। अपने लिए बनाएं, अपने प्यारों के लिए बनाएं। आप जब भी ये चाट बनाएंगे सब बहुत शौक़ से खाएंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करें। अल्लाह ताला सब के दस्तरखान को भरा हुआ रखें, आमीन। मिलते हैं फिर एक न्यू और अच्छी सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।